हेलो फ्रेंड्स एडवांस पीए फॉर्म कैसे वरा जाता है अभी इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेज स्टेप बाइ स्टेप समझाऊंगा तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए वीडियो सुरू करने से पहले आपसे सोटी सी रिक्वेस्ट है जेम टेकनिकल चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी मैं ऐसा को नया वीडियो अप्लोड करो तो आपको नोटिपिकेशन मिलता रहे चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले अपने को ब्राउजर में EPF का मेंबर पोर्टल होता वो उपन कर करना है तो मैं यहाँ फिर आपको एक एक काड़ यह डालना है फिर साइण इन कर दीजिए अभी अपने को क्या करना है सबसे पहले आप अपना पास्टूग है वो चेक कर लिजिए उसमें आपका पैमेट अभी तक कितना है तो मैं पास्टूग लोगिन करता हूं उसके बा इसे प्रोशेजर होता है उसको ट्रांसफर भी कर सकते हैं या फिर इसको अभी निकाल भी सकते हैं तो इसका मैं वीयू पास्ट स्वुक चेक कर लेता हूं अब बीकितना है कि डाउन्लोड कर देता हूं डाउनलूड होनेंग बाद इसको ओपन कर लीजिए अब इसमें देखिए आपका टोटल एमाउंट है कितना 23447 711 it is something 28000 करीब होगा तो 28000 में आपको 70% आप इसमें एडवांस निकाल सकते हैं जितना भी आपका इमाउंट होता है टोटल उस एमाउंट को आप मल्टिप्लाई करके और इसमें 70% आपका कितना इमाउंट होता है उतना आप इमाउंट निकाल सकते हैं जैसे 1000 है तो साथ हो निकलेगा इस इसाफ़ आपका यह पहले केल्कुलेशन कर लीजिए उसके बाद का इमाउंट भर दीजिए अभी आपने देख लिया अब आपने जाते हैं इसकी मेंबर पोर्टल आइडी पर अभी अपने को फिर ओनलाइन सर्विस होता है वहाँ पे क्लिक करना है उसके बाद आपको पहला ही ओप्षन आएगा वो क्लेम पॉर्म 31 19 और 10C और 10D अभी अपना जो एडवांस पॉर्म होता है वो 31 का होता है अब इसमें आपको 이 जो एकांट नमबर है उसमें लस्ट का 4 डिजित यहां पर इंटर करना है तो मैं पर इंटर कर देता हूं उसके बाद यहां पर वेरिफाई करना है उसके बाद I If panicwar कर दिजिए ऊपने नमबर सर्वाइं तो यहां पर स्वार्वान क्लिक और दिया है इम वोत miser हो जाता है और आप चाल में आपको चालू ह dobr और इसमिसने आपको बधिर्व करना है लो पूंस और दिया है जो सब्सक्रा आपको सब नमबर 31 और फॉर्म नमर 19 और 10 सी होता है फुल विड्रोल के लिए होता है नौकरी सोड़ने के बाद में तो अब भी खाली मैं आपको तरीका बता रहा हूं इसका जो पीएप एडवांस होता है वो कैसे विड्रोल होता है तो आपको खाली जो प्रोसेजर होता हो सहम ही होता ह कोई फरक नहीं होता है इसमें खाली फॉर्म बढ़ना अलग-अलग होता है उसमें नौकरी चालू होती है तब यह भरा जाता है अब नौकरी आपकी चालू है तो यह तीन और चार आपके इसमें आएंगे निए खाली पी अडवांस का यह आप अपसण आएगा तो अभी मैं प्रोसेज रोगा अभी इसमें आपको क्या करना है requirement किस वज़े से है आपका जैसे बीमारी है कोई बीमारी से वज़े से है कोरोना भी चल रहा तो इस वजह से बीमारी का भी हो सकता है तो इलने इस पर क्लिक कर दीजिए उसके बाद आपको 70% आपका इसमें कितना एमाउंट है वो उतना ही एमाउंट डाली है एमाउंट आप ज्यादा डाल दोगे तो आपका फोरूम रिजेक्ट हो जाएगा कम डाल है उससाब चाहब निकाल सकते हूँ तो मैं इसमें 15 जार एंट्री कर देता हूं उसके बाद आपको यहां पे एड्रेस डालना है अभी एड्रेस डाल दिया उसके बाद आपको यहां पर सिलेक्ट पुछेगा तो जो स्टेट लगता हो स्टेट डाल दीजिए उसके बाद फिर आपने को जो CT का होता है पिन कोट नमर वो यहाँ पर डालना है। फिर आपने को जो upload scan of checkbook and passbook जो अपना account नमर इसमें दिया हुआ है उस account की या तो passbook upload करनी है या फिर checkbook। चैक है आपका check cancel check करके single scan scan करके without sign करना है खाली दो line मारके cancel लिख देना उसके उपर फिर इसको upload करना है यह only for आपका account verify करने के लिए upload किया जाता है या तो आपका bank की passbook हो या फिर आपका check को कोई भी एक check हो उसको cancel करके sign वाइन उस चैक पर नहीं करना है डारेक cancel करके scan करके इसको upload करना है जो jpg होनी चाहिए इसकी file होती है वो PDF अगरे इसमें support नहीं होगा और इसमें 100-500 KB के भी होना चाहिए इसकी size भी size तो 500 KB भी बहुत है इसमें वो कोई issue नहीं अभी इसको source file कर देता हूं तो मेरे पास अभी है जो यह पड़ा है पास्बूक तो इसको upload कर देता हूं पास्बूक पर आपका bank का stamp और आपका photo और उसमें sign किया होना चाहिए नहीं तो आपका applicable यह नहीं होगा नहीं तो यह reject कर जाएगा form उसके बाद मैं फिर अपने मैं परमानित करता हूं कि मैंने UN portal पर सभी data अभी बांती देख लिए है तो आपका फॉर्म नमर ग्यार नया बैंक अभीवन और संके सभी data सभी data सभी पाया गया है तो यह आपका data दो आपने लिखा है वह बिल्कुल सभी है उसमें कोई गलत नहीं है तो आपका फॉर्म एप्रूव हो जाएगा अन्या था आपका जो इसमें UN में नमर दिया हुआ है उसमें OTP नहीं जाएगा अब जो अधार कार्ड में मोबाल नमर रजिस्टर होना भी जरूर है आपका अधार कार्ड में मोबाल नमर रजिस्टर नहीं है तो आपका OTP जाएगा भी नहीं और होर में पूरा complete नहीं होगा तो अब इसमें गेट अधार OTP पर क्लिक कर देते हैं, अब यह OTP बेजने बाद यहां पर आपको OTP डालना है, जैसे OTP आगे तो OTP डाल दिया, OTP से डिजिट का code आएगा, one time password, तो इसके बाद फिर validate OTP and submit claim form पर कर देना है, यह submit होने के बाद में आपको online पर जाके claim status पर जाके check कर सकते हैं, यहां पर जैसे कि यह 3 form बढ़ा गया है, reject हो गया है किसी कारण, जैसे एक form था, settle हो गया, आपका complete हो जाएगा, जब भी आपको बाद में कभी check करना हो, तो यहां पर आपको online service में भी जाना है, track claim status पर करना है, आपको जितना भी आपने form बढ़ा गया था, वह आपको करते हो, आज कब अशितना है, फिर मिलते हैं नए टोपी के साथ, जब तक लिए जय हिंद वंदे मात्र हो,